दगीकी मौंग चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करिए और बेल आइकन पे इस चनल दगीकी मौंग पे दोस्तो जी उने अपने प्लाना वाला प्लान आप लोगो बताया था वह वो सिर्फ और फेले था 15 जैनवरी 2018 तक है और यहां पे उस 398 रुपीस या उससे उपर की जो प्लाइन से उसपे तो यहाँ पर आप देख जो सकते हैं दोस्तों की जो इसके उपर के प्लाइन से हैं वो लगभग यहाँ पर उसका क्लेम है कि वो जो है approximately 399 रुपीस का अगर आप रिचार्ज कराते हैं यानि कि जो 50-50 रुपे के जो आपको आठ वाउचर मिल रहे थे पहले वाले प्लैंस में वो आपको मिलते ही रहेंगे और प्लस यहां पर बोल रहा है कि केश बैक ऑन सेलेक्टेड वालेट अप्टू रुपीज 300 तो यहां पर वो कह रहा है कि 300 रुपीज का केश बैक है दोस्तो यहां मैं आप लोगों से बताना चाहूंगा यहां पर उसके प्लैंस में अगर हम लोग डिटेल में जाएंगे न तो आपको यह ऐसास होगा कि इसमे कोई भी चेंजेस नहीं है सारे के सारे प्लैंस हुआ ही है दोस्तो यहां पर जो प्लैंस है उसमें बिल्कुल भी चेंजेस नहीं है सिर्फ यहां पर एक चीज जो है फाइदे की है वो अभी में आप लोगों बता देता हूं वो दोस्तो फाइदे की यह है कि इससे पहले ज वो उसने redeem वहाँ पे क्तल लिया था वहाँ से वो हट गया था और यहाँ पे यह लोग एक नया यहाँ पे लेकर के आ चुके यहाँ पे आप देख जे सकते हैं बहुत सारे ऐसे users हैं दोस्तो जो Bheem app application यूज नहीं करते हैं दोस्तो तो यहाँ पे वो दिखा रहा है कि अगर Bheem application का यूज करते हैं अगर उसके अगर आप UPI के तुरू payment करते हैं तो यहाँ पे आपको 100 रुपी का cashback मिलेगा मतलब अगर आप 399 रुपी का recharge अगर आपने अभी नहीं करवाए तो अभी भी आप करवा सकते हैं वहाला recharge करवाने पे आपको 84 days की validity के साथ में 1 GB data per day आप आपको मिलेगा और calling अगर तो सब free ही है तो यहाँ और साथ ही साथ में 399 का कराएंगे तो आपको वहाँ पे चार वहाँ पे आठ जो है voucher मिलेंगे 50-50 रुपे के प्लस साथ में यहाँ पे आपको 100 रुपी का cashback मिल सकता है Bheem UPI application के साथ आप लोग मुझसे यह बात कह रह यह एक्शुल में आपको पूरा खतम कर ही नहीं सकते है इसका पंडा बहुत ही नहीं गलत होता है सपोस्करिए कि अगर आपने इस से इस पर्टिकुलर UPI एप से अगर आपने पेमेंट कर दी और आपको 300 रुपे का cashback मिल गया तो आपको जो super cashback मिला है वो खतमी होगा क्य यानि कि suppose करिए का अगर आपने 100 रुपीज का कहीं पेमेंट किया तो उसमें से 30 रुपीज होगा वो आपको जो super cashback मिला है उसमें से कटेगा 70 रुपीज आपको पेमेंट करना पड़ेगा फिर ऐसे करके अब फिर जब लास्ट में जब आपका यह super cashback रुपीज हैंडर ब बहुती हैं बहुत जादा नॉर्मल जो customers होते हैं उन लोग को इस चीज के बार में पता नहीं होता है तो आप लोग को घबडाने की ज़रोत नहीं है मेरी बात मानिये और आप बंद करके आप भीम यूपीज से आप इसका रिचार्ज करिए आपको वहां 100 रुपीज का cashback म नहीं जो एक ही है जो इससे पहले वाले प्लैंसी लोग ने दाम जो घटायते हैं वैसे ही दाम अभी भी घटे हुए फिलहाल अभी ऐसी कोई news नहीं है कि दाम कुछ बढ़े हो इन्होंने जो 459 रुपीज का रिचार्ज था उन्होंने घटा के 399 रुपीज का कर दिया था इस पर्टिकुलर वीडियो को एक तो लाइक बनता ही है तो थैंक यो ब्रेंट वाद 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 की की मॉंक